नमस्कार, पूर्व पाठ्थे क्रम में हम पंच महा कावियों के बारे में जान चुके हैं, उनी पंच महा कावियों में से रगुश भी एक महा काविय हैं, जिसकी काविय कथा इस परिचे पाठ में भी दी जा रही है इस कहानी के पठन के पश्चा आप उससे संबंदित कुछ प्रश्णों को उत्तर के रुप में लिखेंगे दिली पश्य शाप वृत्तान तहा दिली पह सूर्य वम्शस्य न्रपह तस्य सुतह रगु हू रगु राजह प्रसिद्धह अतहा आयम वम्शह रगु वम्शह इती ख्यातह रगु वम्शे वैवस्वत मनुहू प्रथामह पुरुशह दिली पह प्रजावत्सलह आसीत सुदक्षिन तस्य पत्नी दिली पह बहु कालं अपत्य रहितह आसीत अतह सह चिंता क्रांतह अभवत वसिष्ठह दिली पस्य आचारिह दिली पह वसिष्ठम द्रस्टुम संकल्पितवान अतह सह सचिवेशु राज्यबारं निक्षिपतवान सुदक्षिन सहितह वसिष्ठाश्च्रमं गतवान तत्र निर्पह वसिष्ठाय स्वचिंताम निवेधितवान कुतहमम संततिही नास्ति इति प्रश्णम क्रितवान वसिष्ठह कारणम अचिंतयत आचारिह अकतयत निर्पह त्वम कदाचित स्वर्गम गतवान तत्र त्वम देवेंद्रम सेवितवान ततह त्वम प्रत्यागतवान तदा मार्गमध्य कामधेनुह आसित सा कल्प व्रिक्षस्य चायायाम आसित त्वाम ताम नद्रिष्ठवान नच नमस्कृतवान कामधेनुह कुपिता अभवत शापमचे दत्तवती अतह तवसंततिही नास्ति तस्याह संततिम पूजय तदा तवसंतानह भविश्यति इति दिलीपः प्रिष्ठवान शापवाक्यम मया नशृतम कुथह आचारिह अकथयत गंगा प्रवाह आसित अतह तत नशृतम इति निरपः अप्रिच्चत इदानिम किमकरोमी इति वसिष्ठः अवदत आश्रमे नंदिनी अस्ति सा कामधेनोह पुत्री ताम पूजय वन्य जीवनम् आचर अनुग्रह भविश्यति इति निरपः अंगी कृतवान सह परणशालायां वासम अकरोत सुदक्षिना अपि तत्रैव स्थित निरपः राजवैभवं अत्यजत कुशानाम शयने सुप्तह प्रातक्काले धेनुम् सुदक्षिना सहितह पूजितवान नंदिनी वनम् अगच्छत दरपः ताम अनुगतवान जागरूकह धेनुम् एक विम्षति धिनानी सेवितवान